गुड इवनिंग मैं क्लास ट्वेल्थ की प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग का Vistas में चौथा चैप्टर है the enemy. आज हम लोग इस चैप्टर के सभी इंपॉर्टेंट लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखेंगे। इसके साथ साथ UP Board 2022 एवं UP Board 2023 की बोर्ड परीक्षा में जितने भी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन इस चैप्टर से बने हुए थे, आज की इस क्लास में उन सभी प्रश्नों को कवर करेंगे। और इस सेशन का हम लोग का इंग्लिश में टारगेट है 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाना, इसलिए आपकी जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है। जितनी भी इंपॉर्टेंट क्लासेस आपको यूट्यूब पर दी जा रही हैं, आप सभी क्लासेस को अटेंड करोगे, किसी भी क्लास को आप मिस नहीं करोगे। और अभी तक जितनी भी इंपॉर्टेंट क्लासेस हो चुकी हैं, यदि उनमें से आपकी कोई भी क्लास छूटी हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहां पर आपको English Class-12 इंपॉर्टेंट क्लासेस करके प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और उस प्लेलिस्ट में अभी तक जितनी भी क्लासेस चली हुई हैं, सारी क्लासेस एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं, तो जहां से भी आपका छूटा हो आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। और जो भी प्यारे अभी तक पेड क्लास में एडमिशन नहीं लिए हुए हैं और यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहां पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पे कॉल करके पेड क्लास में एडमिशन ले सकते हैं। बाकी प्यारे पूरा प्रोसेस की किस तरह से पेड क्लास में एडमिशन लें, फीस स्ट्रक्चर क्या है, क्या-क्या चीजें इसमें आपको देखने को मिलेंगी, इसके बारे में विस्तार से क्लास के अंत में आपको बता दिया जाएगा। अब जल्दी से हम लोग आज की क्लास से, आज की इस क्लास से कनेक्ट होते हैं। तो क्लास पे चलने से पहले जो भी प्यारे बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और क्लास ट्वेल्थ के सभी प्यारे बच्चों में वीडियो को शेयर कर दें। प्यारे बच्चे यहाँ पर देखिए आपका ऊपर लिखा गया है इंपॉर्टेंट long questions, मींस इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हैं, सभी प्रश्नों को हमने आज की इस क्लास में लिए हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने पहला important long answer type question है, who was doctor Sadao. Doctor Sadao कौन थे? तो भैया डॉक्टर सदाओ जो है एक जापानीज सर्जन और वैज्ञानिक थे। अगला प्रश्न पूछा गया है, how did he meet Hana and marry to her, कैसे वे हाना से मिले और उनसे विवाह किए? तो भैया वे जो है अमेरिका में एक जो है हाँ एक प्रोफेसर के घर पर हाना से मिले हुए थे और उसके बाद जो है प्रपोज किए, प्रपोज करने के बाद विवाह किए हुए थे। अगला प्रश्न पू-, अ, इसी में पूछा गया है, who played an important role in their marriage, कौन उनके विवाह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया, एंड how और कैसे निभाया? तो भैया जो है हान, जो, अ, डॉक्टर सदाऊ के पिताजी थे उन्होंने ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। कैसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था? क्योंकि अगर जो है ये हाना जो है जापानीज नहीं रही होती तो वह शादी के लिए तैयार नहीं होते और डॉक्टर सदाऊ उनसे तब विवाह भी नहीं करते। तो इसलिए इस प्रकार से जो है डॉक्टर सदाऊ के पिता की भूमिका बहुत बड़ी इस शादी में हो गई थी। तो भैया ये आपका पहला प्रश्न था।
और इस पहले प्रश्न का उत्तर हमने हिंदी में आपको बता दिए हुए हैं। अब आपको जो चीजें हमने हिंदी में बताई हुई हैं उसी को इंग्लिश में आपको लिखना है। और ये प्रश्न UP Board 2022 के ईएफ सेट में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, अब देखिए इसका उत्तर कैसे लिखे हुए इंग्लिश में। जो पहला प्रश्न पूछा गया है, who was doctor Sadao, doctor Sadao कौन थे? इसका उत्तर देखिए लिखे हुए हैं, Sadao was a Japanese surgeon and scientist. Sadao एक जो है जापानीज सर्जन और वैज्ञानिक थे। पहले प्रश्न का उत्तर। जो दूसरा प्रश्न पूछा गया है, how did he meet Hana and marry to her, means वह कैसे हाना से मिले और विवाह किए। इसका उत्तर देखिए लिखे हुए हैं, ही मेट हाना, वे हाना से मिले, इन अमेरिका मीन्स अमेरिका में, वे हाना से अमेरिका में मिले, at a professor's house means एक प्रोफेसर के घर पर, वह हाना से एक प्रोफेसर के घर पर अमेरिका में मिले। आगे देखिए लिखे हुए, बट सदाऊ हैड वेटेड, लेकिन सदाऊ ने इंतजार किया, to fall in love with her, उनके प्रेम में पड़ने का तब तक इंतजार किया, until he was sure she was a Japanese, जब तक वह निश्चित नहीं हो गए कि वह एक जापानीज है, तब तक वह जो है हाना के प्रेम में पड़ने का इंतजार किए। भैया ये हो गया। आगे देखिए जो है अ, अगला प्रश्न जो पूछा गया, who played an important role in their marriage and how, means कौन उनकी शादी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया और कैसे, इसका उत्तर लिखिए देखिए लिखे हुए हैं, doctor Sadao's father means doctor Sadao के पिताजी played an important role in their marriage, means जो है उनके शादी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए, because क्योंकि his father would never never have received her, क्योंकि उनके पिताजी उ-, उसे मीन्स हाना को तब, अ, नहीं, कभी नहीं स्वीकार करते, अनलेस यदि she had been pure in her race, यदि वह उनकी, अ, जात की नहीं होती तो जो है तब तक उनके जो है पिताजी इस शादी के लिए मंजूर नहीं होते, शादी के लिए तैयार नहीं होते। वही जो है यहाँ पर लिखे हुए हैं, because his father would never have received her, means उनके पिताजी, क-, क-, क्योंकि उनके पिताजी कभी जो है स्वीकार नहीं करते, unless she had been pure in her race, यदि जो है वह उनकी जात में शुद्ध नहीं होती, अर्थात यदि वे उनकी जात की नहीं होती तो वह जो है हाना को स्वीकार नहीं करते। इसलिए डॉक्टर सदाऊ के पिताजी ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। आगे देखिए, आगे लिखे हुए हैं, Doctor Sadao and Hana finished their, uh, their work at school, means, uh, जो है डॉक्टर सदाऊ और हाना ने अपने स्कूल के काम को पूरा किया, and had come, uh, come home to Japan, और उसके बाद अपने घर जापान आए। And when his father had seen her, और जब उनके पिता ने जो है, uh, हाना को देखा, the marriage had been arranged, means जो है शादी की व्यवस्था की गई, in old Japanese way, means पुराने जापानीज तरीके से जो है फिर शादी की व्यवस्था की गई। Doctor Sadao and Hana were perfectly happy, doctor Sadao और हाना एकदम बिल्कुल बहुत पूर्ण रूपेण क्या थे, खुश थे। तो भैया ये हो गया आपके इस पहले प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार हम, हम लोग और इस प्रश्न के उत्तर को देख लेते हैं।
<coughs> उसके बाद हम लोग अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ेंगे। प्रश्न का उत्तर कुछ इस तरह से, Sadao was a Japanese surgeon and scientist. He met Hana in America at a professor's house, but Sadao had waited to fall in love with her until he was sure she was a Japanese. Doctor Sadao's father played an important role in their marriage because his father would never have, be, have received her unless she had been pure in her race. Doctor Sadao and Hana finished their work at school and had come home to Japan. And when his father had seen her, the marriage had been arranged in old Japanese way. Doctor Sadao and Hana were perfect, uh, perfectly happy. तो भैया ये हो गया पहले प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर। आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ, देखते हैं दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है। और ये दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्यारे UP Board 2022 के ईई और UP Board 2023 के जेडएक्स और जेडजेड सेट में पूछा गया प्रश्न है। मतलब UP Board 2022 में भी ये प्रश्न आया हुआ है और UP Board 2023 में भी ये प्रश्न आया हुआ है और UP Board 2023 के दो दो सेट में ये प्रश्न आया हुआ है। तो भैया ये दूसरा भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ध्यान से देखिए आपका प्रश्न क्या, क्या है। How did Doctor Sadao save the life of the American war prisoner? Means how did, कैसे doctor Sadao save means doctor Sadao ने बचाया the life of the American war prisoner, उस जो है अमेरिकन युद्धबंदी के जीवन का। मीन्स जो है उस अमेरिकन युद्धबंदी के जीवन को कैसे डॉक्टर सदाओ ने बचाया। तो भैया दो, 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 दो बार उसके जीवन को बचाए थे, एक बार तो ऑपरेशन करके और दूसरी बार जो है जब वह उसको बोट अपना बोट दिए थे, राशन दिए थे और जो है बगल के आइसलैंड पे भेज दिए थे, तब वह जो है दूसरी प्रकार से उस तरह से उनकी मदद किए हुए थे, मीन्स उस युद्धबंदी की मदद किए हुए थे। तो आप इन दोनों चीजों को इस प्रश्न के उत्तर में लिखेंगे। और अगला प्रश्न पूछा गया है, how did his wife Hana help, कैसे उनकी पत्नी मदद करती हैं in that act, that, in that act, उस कार्य में कैसे उनकी पत्नी उस कार्य में मदद करती हैं। तो वह उसको नहलाती हैं, मीन्स उसको साफ करती हैं कपड़े से, उसके बाद ऑपरेशन के समय अपने पति की मदद करती हैं। तो इस प्रकार से जो है इस कार्य में उनकी पत्नी हाना ने मदद किया। अगला प्रश्न पूछा गया है, what was the reaction of the servants, means नौकरों की प्रतिक्रिया क्या थी एंड वाई, और क्यों। तो भैया नौकरों की यही प्रतिक्रिया थी कि वे जो है, वे जो है छोड़ करके चले गए थे। और क्यों जो है चले गए थे, क्योंकि वह जो है अत्यधिक डर गए थे और बहुत कंफ्यूज हो गए थे, बहुत भ्रमित हो गए थे, वह डिसीजन नहीं ले पा रहे थे। तो ये आपका जो है इस दूसरे प्रश्न का आपको उत्तर हमने हिंदी में बता दिए। जो चीजें हमने हिंदी में बताई हुई हैं उन्हीं सारी चीजों को इस प्रश्न के उत्तर में लिखे हुए हैं। अब जल्दी से हम लोग इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। जो आपका पहला प्रश्न है, how did Doctor Sadao save the life of the American war prisoner, कैसे डॉक्टर सदाओ ने उस अमेरिकन वार प्रिजनर की मदद किए हुए थे, इसका उत्तर देखिए, उसके जीवन को बचाए हुए थे, इसका उत्तर देखिए लिखे हुए हैं। सदाओ हेल्प्ड, सदाओ ने मदद किया एंड ऑफर्ड ट्रीटमेंट, और जो इसका इलाज किया to American war of prisoner, उस अमेरिकन वार ऑफ प्रिजनर की।
मीन्स डॉक्टर सदाऊ ने उसकी मदद और जो है उसका ट्रीटमेंट, उस अमेरिकन वारा प्रिजनर की उसका ट्रीटमेंट और उसकी मदद किए। आगे देखिए लिखे हुए हैं, ही मेड एन ऑपरेशन, उन्होंने ऑपरेशन किया टू सेव his life, उसके जीवन को बचाने के लिए, उसके जीवन को बचाने के लिए जो है डॉक्टर सदाऊ ने ऑपरेशन किया। दिस वाज बिकॉज, ऐसा इसलिए क्योंकि ही वाज अ डॉक्टर, वह एक डॉक्टर थे, and had taken oath for saving lives, और जीवन बचाने की शपथ लिए हुए थे। अगर देखिए लिखे हुए हैं doctor Sadao in the end of the story, means doctor Sadao जो है कहानी के अंत में सेव्ड मीन्स बचाए, अगेन हिज लाइफ मीन्स पुनः उनकी उसके जीवन को बचाए थे, by giving him a boat means उन्हें उसे जो है एक बोट नाव दे करके, राशन कुछ राशन दे करके, एंड जापानीज क्लोथ्स जापानीज कपड़े दे करके, and even a torch light और यहाँ तक कि एक टार्च लाइट भी दे करके अंत में डॉक्टर सदाऊ ने उसके जीवन को पुनः एक बार बचाया हुआ था। तो इस तरह से दो बार डॉक्टर सदाऊ ने उसके जीवन को बचाया। एक बार तब बचाए थे जब शुरुआत में ऑपरेशन किए हुए थे, दूसरा आपका जो है जब उसे भगाने में जो मदद किए थे उस समय जो है दूसरी बार उसका मदद किए हुए थे। तो इस तरह से डॉक्टर सदाऊ ने दो बार मदद किया। ये पहले प्रश्न का उत्तर हो गया। और जो दूसरा प्रश्न पूछा गया है, हाना ने उनकी कैसे मदद की, इसका उत्तर देखिए लिखे हुए हैं। First Hana wash the wounded man's face, पहले तो हाना ने उस घायल व्यक्ति के चेहरे को धुला, एंड बॉडी और शरीर को धुला, विथ हॉट वाटर मीन्स गर्म पानी से धुला, till it was quite clean और तब तक धुला जब तक वह बिल्कुल साफ नहीं हो गया। आगे देखिए लिखे हुए हैं, देन सी असिस्ट, फिर उसके बाद उन्होंने मदद किया डॉक्टर सदाऊ मीन्स डॉक्टर सदाऊ का, during the operation means operation के दौरान, फिर उसके बाद उन्होंने ऑपरेशन के दौरान डॉक्टर सदाऊ की मदद की। Even though she had never witnessed an operation before, यहाँ तक कि इसके पहले जो है वह किसी ऑपरेशन की साक्षी नहीं बनी थी, अर्थात किसी ऑपरेशन को होते हुए उन्होंने नहीं देखा था। आगे देखिए लिखे हुए हैं, शी ब्रिंग्स दी टॉवल्स, वह टॉवल्स लाती हैं, एंड दाऊ यद्यपि शी इज नॉट कंफर्टेबल, यद्यपि वह जो है कंफर्टेबल नहीं होती हैं, at the sight of the bleeding wound means उस जो है खून, बहते हुए खून को देखकर, बहते हुए खून के दृश्य को देख करके यद्यपि वह कंफर्टेबल नहीं महसूस करती हैं, सी गिव्स, फिर भी जो है सी गिव्स एनेस्थीसिया, वह उसे बेहोश करने की दवा देती है टू दी पेशेंट मीन्स रोगी को, लेकिन फिर भी वह जो है रोगी को बेहोश करने की दवा देती है। मीन्स यद्यपि वह जो है उस साइड से, ब्लीडिंग साइड से कंफर्टेबल नहीं थी, फिर भी इस तरह से उन्होंने मदद किया हुआ था। तो भैया इस तरह से जो है इनकी मदद हो गई, मीन्स हाना की ये भूमिका हो गई थी। पहले तो उसे साफ की हुई थी, बिल्कुल क्वाइट क्लीन की हुई थी, उसके बाद जो है डॉक्टर सदाऊ का ऑपरेशन में मदद की हुई थी। अब अगला प्रश्न इसमें देखिए पूछा गया है, तीसरा प्रश्न इसमें क्या पूछा गया था कि what was the reaction of servants, नौकरों की क्या रिएक्शन प्रतिक्रिया होती है, एंड वाई और क्यों ऐसी प्रतिक्रिया होती है। तो यहाँ पर देखिए लिखे हुए हैं, the servants did not like the idea of giving shelter, means नौकर जो है इस अजनबी को जो है मीन्स इस जो है हाँ इस दुश्मन को शेल्टर देने के लिए देने के विचार को पसंद नहीं करते हैं। तो वही देखिए लिखे हुए हैं, the servants did not like means नौकरों को नहीं पसंद आया, the idea means विचार, ऑफ गिविंग शेल्टर मीन्स शरण देने की, टू एन एनिमी मीन्स एक दुश्मन को, एक दुश्मन को शरण देने की जो है यह जो है विचार पसंद नहीं आया। इन दी हाउस मीन्स घर में, घर में एक दुश्मन को जो है शरण देने के विचार को जो है नौकरों ने पसंद नहीं किया। Because क्योंकि दे वर फ्राइटेंड, वे भयभीत थे, एंड पजल्ड और बहुत भ्रमित थे, क्योंकि वे भयभीत और बहुत भ्रमित थे। तो भैया ये हो गया आपके जो है इस दूसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार और इस प्रश्न का उत्तर आपको बता देते हैं, फिर उसके बाद तीसरे प्रश्न की तरफ आगे बढ़ेंगे। और तीसरा और अंतिम प्रश्न है, केवल तीन ही इंपॉर्टेंट इस चैप्टर के क्वेश्चन हैं। तो भैया इस प्रश्न का जल्दी से उत्तर देख लीजिए। Sadao helped and offered treatment to the American war of prisoner. He made an operation to save his life. This was because he was a doctor and had taken oath for saving lives. Dr. Sadao, in the end of the story, saved again his life by giving him a boat, ration, Japanese clothes and even a torchlight. First, Hana washed the wounded man's face and body with hot water till it was quite clean. Then she assisted Dr. Sadao during the operation even though she had never witnessed an operation before. She brings the towels and though she is not comfortable at the sight of the bleeding wound, she gives anesthesia to the patient. The servants did not like the idea of giving shelter to an enemy in the house because they were frightened and puzzled. तो भैया ये हो गया आपके दूसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। बढ़ते हैं तीसरे और अंतिम क्वेश्चन की तरफ, और एक बार जल्दी से सभी प्यारे से वीडियो को लाइक कर दें और सभी बच्चा तक वीडियो को पहुंचा दें। तो भैया यहाँ पर देखिए आपके सामने तीसरा प्रश्न है और तीसरा ये अंतिम जो है, अंतिम इंपॉर्टेंट लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन इस चैप्टर का है। प्रश्न क्या है? ट्रेस दी बैकग्राउंड मीन्स भूमिका को लिखिए आप दी स्टोरी मीन्स कहानी, the enemy means the enemy की कहानी की मीन्स जो है कहानी the enemy की पृष्ठभूमि को लिखिए, मीन्स इसकी पृष्ठभूमि थी, कैसे कहानी शुरू हुई इसको आपको लिखना है। And how it created difficulties और यह कैसे मुश्किलात पैदा कर दी for doctor Sadao Hoki and his wife, doctor Sadao और उनकी पत्नी के लिए, और डॉक्टर सदाऊ और उनकी पत्नी के लिए यह कैसे जो है मुश्किलात पैदा कर दी। इन्हीं से इस चीज़ों के बारे में आपको लिखना है। कुल मिलाकर के इस कहानी की मूल थीम को आपको इस प्रश्न में लिखना है कि इस कहानी की कहानी क्या थी, ठीक है, पृष्ठभूमि क्या थी, कैसे कहानी शुरू हुई थी, इसका बेसिक लिखना है, और कैसे इसका क्या प्रभाव पड़ा जो है, किस तरह से नौकरों ने जो है छोड़ दी है, मीन्स किस प्रकार की परेशानियों का सामना डॉक्टर सदाऊ को करना पड़ा होता, उस चीज़ को भी आपको इस प्रश्न के उत्तर में लिखना है। और ये प्रश्न UP Board 2022 के ई एच सेट में पूछा गया प्रश्न है। अब देखिए हमने इसका उत्तर लिखे हुए हैं।
Doctor Sadao was drawn by the sheer feelings of humanity and compassion towards Tom. Tom means वही आपका जो है अमेरिकन सोल्जर हो जाएगा, means wounded American soldier means घायल अमेरिकन सैनिक टॉम था, ठीक है, उसका नाम टॉम था। तो अब देखिए लिखिए हुए doctor Sadao was drawn means doctor Sadao खींचे गए थे बाय the sheer means अत्यधिक फीलिंग्स मीन्स भावना, ऑफ ह्यूमैनिटी मीन्स मानवता की, एंड कंपैशन और जो है दया की, टूवर्ड्स टॉम, टॉम के प्रति, मीन्स जो है दया की और मानवता की अत्यधिक भावना से, टॉम के प्रति अत्यधिक भावना से जो है डॉक्टर सदाऊ खिंच गए थे, मीन्स उसके प्रति अट्रैक्ट हो गए थे, खींचे खींचे चले गए थे। जस्ट because क्योंकि डॉक्टर सदाऊ हार्बर्ड, क्योंकि डॉक्टर सदाऊ ने हार्बर किया हुआ था, मीन्स शरण दिया हुआ था, एंड एनिमी मीन्स एक दुश्मन को, क्योंकि जो है हार्बर मीन्स होता है शरण देना, क्योंकि डॉक्टर सदाऊ ने एक दुश्मन को शरण दिया था, इसलिए ही हैड टू फेस, इसलिए उन्हें सामना करना पड़ा इन्यूमरेबल प्रॉब्लम्स मीन्स असंख्य जो है समस्याओं का, इसलिए उन्हें असंख्य समस्याओं का सामना करना पड़ा। आगे देखिए, the servants left the house means जो है नौकरों ने घर को छोड़ दिया। इन इन डिफिशियंस डिफियंस डिफियंस मीन्स होता है अवज्ञा में या फिर विरोध में, ठीक है, अवज्ञा में या विरोध में नौकरों ने घर को छोड़ दिया था। And he was under perpetual threat, और वह लगातार डर में थे। Of being branded a traitor means एक जो है ब्रांडेड मीन्स हो जाएगा दाग धब्बा, दाग या धब्बा हो जाएगा, ट्रेटर मीन्स हो जाएगा देशद्रोही। ये वह एक देशद्रोही के दाग धब्बे के हमेशा डर में थे कि कहीं उन्हें एक देशद्रोही का उनके ऊपर दाग या धब्बा न न लग जाए, इस बात की हमेशा डर में थे। आगे देखिए लिखे हुए हैं, ही टोल्ड दी जनरल, उन्होंने जनरल को बताया अबाउट मीन्स बारे में, how the American prisoner of war, कैसे वह अमेरिकन युद्धबंदी वाज वाज्ड अशोर मीन्स जो है उन्हें कहाँ पर मिला था, अशोर मीन्स हो जाएगा समुद्र के तट के, कैसे जो है वह समुद्र के तट के किनारे पर आया हुआ था। एंड द सर्कमस्टेंसेस और परिस्थितियों को बताए, under which he was granted, जिसके अधीन होकर के उन्होंने जो है उसे ग्रांटेड अनुमति दी, रिफ्यूज इन सदाऊ हाउस हाउस होल्ड में सदाऊ अपने घर में, कैसे सदाऊ ने जो है उसे अपने घर में जो है अनुमति दिए हुए थे, उन सभी परिस्थितियों को जो है डॉक्टर सदाऊ ने जनरल से बताया। The general understood his situation, और जनरल ने उनकी स्थिति को समझा, एंड अस्योर्ड, और उन्हें जो है अस्योर किया, आश्वस्त किया, हिम ऑफ सेंडिंग असासिन्स मीन्स हत्यारे को भेजने के लिए, to eliminate the American means उस अमेरिकन को समाप्त करने के लिए, उस अमेरिकन को समाप्त करने के लिए वह असासिन्स भेजने के लिए मीन्स हत्यारे भेजने के लिए आश्वस्त किया, डॉक्टर सदाऊ को आश्वस्त किया। असासिन्स मीन्स हो जाएगा हत्यारा हो जाएगा, एलिमिनेट मीन्स होता है समाप्त कर देना, खत्म कर देना, मार डालना किसी को, ठीक है। आगे देखिए, हाउएवर फिर भी when no assassins came for three nights, जब कोई भी असासिन्स तीन तीन रात्रि तक नहीं आए। सदाऊ डिसाइडेड, सदाऊ ने निर्णय लिया that he could not go through another night, कि वह अब अगली रात इंतजार नहीं कर सकता है। He decided to save American sailor, वह जो है उस अमेरिकन सेलर के जीवन को बचाने का निर्णय लेता है। Life a second time is दूसरी बार, और उसके बाद वह जो है दूसरी बार उस अमेरिकन के जीवन को बचाने का निर्णय लेता है। दूसरी बार कैसे, एक बार उसने ऑपरेशन किया था, दूसरी बार जो है वह अपना बोट और जो है खाने पीने का सामान दे करके जो है बगल के आइसलैंड पे भेज देता है। ठीक है, तो इस प्रकार से दूसरी बार उसके जीवन को बचाने का निर्णय लेता है। तो भैया ये हो गया आपके इस तीसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार और उत्तर देख लीजिए, उसके बाद हम लोग क्लास की समाप्ति करेंगे। प्रश्न का उत्तर कुछ इस तरह से हो गया। Doctor Sadao was drawn by the sheer feelings of humanity and compassion towards Tom. Just because Doctor Sadao harbored an enemy, he had to face innumerable problems. The servants left the house in defiance and he was under perpetual threat of being branded a traitor. He told the journal about how the American prisoner of war was, uh, washed ashore and the circumstances under which he was granted refuge in the Sadao's household. The general underst-, understood his situation and assured him of sending assassins to eliminate the American. However, when no assassins came for three nights, Sadao decided that he could not go through another night. He decided to save the American sailor's life a second time. तो भैया ये हो गया आपके जो है तीसरे और अंतिम प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। उम्मीद करते हैं आपको तीनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अच्छी, अच्छी तरह से समझ में आए होंगे, कहीं कोई दिक्कत समस्या नहीं हुई होगी, ऐसा उम्मीद करते हैं। बाकी प्यारे आपको इंग्लिश में टारगेट भूलना नहीं है, इस बार इंग्लिश में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाने हैं। बाकी जो भी प्यारे चैनल पे पहली बार आए थे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, सभी बच्चा में वीडियो को शेयर करेंगे। और जो भी प्यारे चार सौ निन्यानवे रुपये अफोर्ड कर सकते हैं, बिल्कुल प्यारे आप पेड क्लास में एडमिशन करा लेना। बाकी पेड क्लास में क्या-क्या चीजें देखने को मिलेंगी, यहाँ पर देखिए लिखा गया है पेड क्लासेस फैसिलिटीज मीन्स आपको पेड क्लास में क्या-क्या चीजें देखने को मिलेंगी। तो पेड क्लास में आपका इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, मीन्स लिटरेचर प्लस ग्रामर पूरी तरह से कंप्लीट कराया जाएगा। आपको सभी क्लास का पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा, डेली एक घंटे की डाउट सेशन की क्लासेस होंगी, टेस्ट आपका वीकली और मंथली होता है और मंथली वाले टेस्ट के साथ आपको प्राइस देखने को मिलता है। ऑल सीरीज प्रैक्टिस कराया जाएगा, मीन्स बोर्ड परीक्षा के पहले जितनी भी सीरीज मार्केट में आ जाएंगी उन सभी सीरीज का प्रैक्टिस कराया जाएगा। मॉडल पेपर रिवीजन सीरीज, फटाफट रिवीजन सीरीज, अंतिम प्रहार श्रृंखला, ये सारी चीजें आपको पेड क्लास में देखने को मिलेंगी। और इस पेड क्लास का टारगेट है आपको इंग्लिश में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स के लिए पूरी तरह से तैयार करना। और फीस प्यारे बच्चे केवल चार सौ निन्यानवे रुपये है और ये फीस पूरे सेशन की है जब तक आपकी फाइनल बोर्ड परीक्षा नहीं हो जाती है।
और आप पेमेंट कैसे करेंगे? आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, भीम ऐप, इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके आप पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको पेमेंट करने हैं। अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं। या फिर आपको यहाँ पर एक बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का भी प्रयोग करके पेमेंट कर सकते हैं। या फिर आपको यहाँ पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेना है, उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी number seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर स्क्रीनशॉट को व्हाट्सएप कर देने हैं। व्हाट्सएप करने के बाद आपको एक फॉर्म भेजा जाएगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करने होंगे। फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको 24 घंटे के अंदर ही पेड क्लास के ग्रुप का लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो वहां से आप क्लास से कनेक्ट हो जाएंगे। बाकी प्यारे अगर पेमेंट की रिकॉर्डिंग या फिर किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप इसी नंबर पर चौबीसों घंटा कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, आपकी कॉल और व्हाट्सएप का रिप्लाई किया जाएगा। तो भैया ये पूरा एडमिशन प्रोसेस हो गया। उम्मीद करते हैं सभी प्यारे बच्चों को अच्छी तरह से एडमिशन प्रोसेस समझ में आ गया होगा। तो अब यहीं पर क्लास की समाप्ति करेंगे। बाकी जितने भी प्यारे बच्चे अगर पेड क्लास में एडमिशन ले सकते हैं, चार सौ निन्यानवे रुपये अफोर्ड कर सकते हैं, बिल्कुल प्यारे बच्चे आप निसंकोच बिना सोचे समझे एडमिशन लेना, उसमें सारी चीज़ें आपको बेहतरीन ढंग से प्रोवाइड की जा रही हैं। बाकी जो है एक बार सभी प्यारे बच्चे जितने भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और क्लास ट्वेल्थ के सभी प्यारे बच्चों तक वीडियो को शेयर करेंगे। बाकी कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ क्लास की समाप्ति करेंगे। प्रयास छोटा ही सही लेकिन लगातार होना चाहिए। छोटी छोटी बारिश की बूंदें नदी के बहाव को भी बदल सकती हैं, तो इसलिए प्यारे बच्चे आपको लगातार सत्र में पूरे साल भर लगातार एक क्रमवाइज करके मेहनत करना है, मतलब थोड़ा थोड़ा लगातार आपको मेहनत करना है, ताकि जब आपकी बोर्ड परीक्षा की तारीख आए, मीन्स आपका जो बोर्ड परीक्षा का डेट हो, उस तक, उस डेट तक आपकी तैयारी एकदम बेहतरीन हो जाए, कहीं कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, तो यही सभी प्यारे बच्चों से उम्मीद करते हैं, इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अगली किसी अन्य इंपॉर्टेंट क्लास के साथ मिलते हैं। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।